नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। ये SSC MTS का मॉडल पेपर नंबर टू होने वाला है, जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट है। इसमें हम लोग प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखने वाले हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहूँगा, जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। गाइस, आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक 1873 में ज्योतिबा राव फुले ने लिखी थी? तो ऑप्शन एक गुलामगिरी। अगला देख लेते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प पृथ्वी की सतह के ऊपर या उसकी ओर लावा के संचलन में शामिल है? तो ऑप्शन टू ज्वालामुखीय घटना। अगला है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में यह उल्लेख किया गया है कि संसद कानून द्वारा किसी भी राज्य से क्षेत्र को अलग करके या किसी भी राज्य के किसी हिस्से में किसी भी क्षेत्र को मिलाकर एक नया राज्य बना सकती है? तो ऑप्शन टू, ऑप्शन एक अनुच्छेद तीन। अगला, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में उल्लेख है कि जीवित प्राणियों के प्रति दया रखना भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा? तो ऑप्शन टू इक्यावन ए जी। अगला है, भारतीय जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य की जनसंख्या 10 करोड़ से अधिक है? तो ऑप्शन फोर महाराष्ट्र। अगला है, जहां तक भेदभाव के आधारों का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारतीय संविधान के अनुच्छेद 15 का भाग नहीं है? तो ऑप्शन थ्री पेशा। अगला है, लाल किले का निर्माण निम्न में से किस सम्राट ने करवाया था? तो ऑप्शन थ्री शाहजहां ने करवाया था। अगला है, किस वर्ष से भारत में जनगणना हर 10 वर्ष में होने वाली एक नियमित प्रक्रिया बन गई है? तो ऑप्शन टू अठारह सौ इक्यासी। अगला है, the adventures of Huckleberry Finn निम्नलिखित में से किस लेखक ने लिखा था? तो मार्क ट्वेन। अगला देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किस योजना का उद्देश्य देश के नागरिकों को उचित मूल्य पर जेनेरिक दवाएं उपलब्ध कराना है? तो प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना।
अगला, भारत के संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल के पास कानून और व्यवस्था के संबंध में और अपने कार्यों के प्रभार से हटने से संबंधित विशेष जिम्मेदारी है? तो ऑप्शन टू अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर एच। अगला, भगवान विष्णु को समर्पित खजुराहो का लक्ष्मण मंदिर किस शैली की मंदिर <clears throat> वास्तुकला का उदाहरण है? तो ऑप्शन थ्री नागर। अगला है, निम्नलिखित में से किस उपन्यासकार ने ए सुटेबल बॉय लिखा है? तो विक्रम सेठ। अगला है, भारत का कौन सा क्षेत्र अनोखे सोलह वनों के लिए जाना जाता है? तो ऑप्शन एक पश्चिमी घाट। अगला है, भारतीय संविधान के किस भाग में संविधान में संशोधन की प्रक्रिया निर्धारित की गई है? तो भाग ये वाला ऑप्शन फोर भाग बीस। अगला है, राज्य विधानमंडल के सत्र को स्थगित करने के संबंध में राज्यपाल को सलाह कौन देता है? तो ऑप्शन फोर मुख्यमंत्री देता है। अगला, ऋग्वेद संहिता में पुस्तकें शामिल हैं। तो ऑप्शन थ्री दस पुस्तकें शामिल हैं। अगला है, निम्नलिखित में से किसे भारत का भजन सम्राट कहा जाता है? अनूप जलोटा को कहा जाता है। अगला है, निम्नलिखित में से किस राज्य ने चौवालीसवां शतरंज ओलंपियाड आयोजित किया था? तो ऑप्शन एक तमिलनाडु। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा बहमनी साम्राज्य को तोड़कर बनाए गए पांच राज्यों में से एक था? तो गोलकुंडा, गोलकोंडा। अगला है, which of the following topped the medal tally medals tally winning 61 gold medals in the national games 2022? तो सर्विसेज स्पोर्ट्स कंट्रोल बोर्ड। अगला है, उच्च आय वर्ग के लोगों पर कर की दरों में वृद्धि की गई, जिसके परिणाम स्वरूप ऑप्शन टू आय और धन की असमानताएं कम हुई हैं। अगला है, भारत में उत्पादित वस्तुओं को आयात से बचाने के लिए सरकार द्वारा अपनाए गए निम्नलिखित तरीकों पर विचार करें। तो ऑप्शन थ्री पहला और दूसरा दोनों सत्य हैं। पहला क्या है? आधारित सॉरी आयातित वस्तुओं पर भारी टैक्स लगाया जाता था। और दूसरा है, देसी उपयोगकर्ता द्वारा किसी वस्तु के आयात की अधिकतम सीमा निर्धारित की गई थी।
अगला है, कौन सा सामान्य दीर्घकालिक संक्रमण तब विकसित होता है जब मुंह में जीवाणु शर्करा का चयापचय करके अम्ल का उत्पादन करता है जो दांतों के कठोर ऊतकों को अखनिजीकृत करता है? तो दंत क्षरण। अगला है, कौन सा राष्ट्रीय जलमार्ग ब्रह्मपुत्र नदी से संबद्ध है? तो राष्ट्रीय जलमार्ग दो। अगला है, बेकरेल ने जो एक विघटन प्रति सेकंड डीपीएस के बराबर है को किस प्रतीक द्वारा दर्शाया जाता है? तो ऑप्शन टू बी क्यू प्रतीक द्वारा दर्शाया जाता है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा चैनल भारत के बड़े कस्बों और शहरों में मेल की त्वरित डिलीवरी की सुविधा के लिए छह संचार मेल चैनलों का भाग नहीं है? तो साप्ताहिक चैनल। अगला है, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में साक्षरता दर में सबसे कम दशकीय वृद्धि थी? तो ऑप्शन फोर मिजोरम। अगला, हरित क्रांति किसका उदाहरण है? तो ऑप्शन टू प्रौद्योगिकी कृषि उत्पादन में क्रांतिकारी परिवर्तन कैसे ला सकती है। अगला है, गुरु हरगोबिंद के नेतृत्व में सिखों ने यहाँ क्या भरेंगे किस शासनकाल के दौरान मुगलों को चार बार पराजित किया? तो शाहजहां। अगला, वर्ष 1904 में अभिनव भारत नामक क्रांतिकारियों का एक गुप्त संगठन किसने बनाया था? तो ऑप्शन फोर विनायक दामोदर सावरकर। अगला है, निम्नलिखित में से किसने इस बात पर बल दिया है और प्रचारित किया कि वेदांत सभी धर्म का धर्म है, न कि केवल हिंदुओं का? तो स्वामी विवेकानंद। अगला है, देशों को जोड़ने से भूमंडलीकरण का परिणाम यहाँ क्या भरेंगे होगा? तो ऑप्शन थ्री उत्पादकों के बीच के अधिक के बीच अधिक प्रतिस्पर्धा। अगला देख लेते हैं, मीनाती मिश्रा को किस प्रकार के नृत्य में उनके योगदान के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? तो ओडिसी। अगला है, भूमध्य रेखा के ऊपर क्षोभ सीमा पर वायु का तापमान कितना होता है? तो माइनस अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा बिहार राज्य में मनाया जाने वाला एक लोकप्रिय त्यौहार है? तो ऑप्शन एक सामा चकेवा। अगला है, बाधा दौड़ में पुरुषों के लिए मानक दूरी कितनी होती है? तो ऑप्शन फोर 110 मीटर और 400 मीटर।
अगला देख लेते हैं क्वेश्चन, अंकुशकृमि या हुकवर्म नामक सूत्रकृमि परजीवी किस प्रजाति से संबंधित है जो आमतौर पर संक्रमित मिट्टी से फैलते हैं? तो एनकीलोस्टोमा। अगला, सजीव टेरिडोफाइटा का संकीर्ण भौगोलिक क्षेत्रों में किस प्रकार का फैलाव होता है? तो सीमित और प्रतिबंधित। अगला है, देहिंग पटकाई त्योहार को निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य की समृद्ध संस्कृति के जश्न के रूप में मनाया जाता है? तो ऑप्शन थ्री असम। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में शामिल किए गए खेल गतका से संबंधित है? तो ऑप्शन फोर पंजाब। अगला, राजस्थान का घूमर नृत्य मूल रूप से कौन से आदिवासी समूह द्वारा किया जाता था? तो भील जनजाति द्वारा। अगला है, सिमुक मौर्योत्तर काल के निम्नलिखित में से किस राजवंश का संस्थापक था? तो सातवाहन। सातवाहन। अगला देख लेते हैं, अपने सूफी और लोक संगीत गायन के लिए विख्यात भारतीय लोक गायक मामे खान किस राज्य से हैं? तो ऑप्शन फोर राजस्थान राज्य से हैं, राजस्थान। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य मठों में परंपरागत रूप से पुरुष भिक्षुओं द्वारा किया जाता था? तो सत्रिया नृत्य। अगला है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम के तहत सर्वोच्च न्यायालय अंतर्राष्ट्रीय वाणिज्यिक मध्यस्थता शुरू कर सकता है? तो मध्यस्थता और सुलह अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे। अगला है, वाजपेयी सरकार के कार्यकाल के दौरान निम्नलिखित में से किसे विनिवेश मंत्रालय के पहले मंत्री के रूप में नियुक्त किया गया था? तो अरुण शौरी। अगला है, भारत की 2011 की जनगणना के अनुसार तमिलनाडु की साक्षरता दर कितनी थी? तो अस्सी पॉइंट जीरो नौ परसेंट। अगला है, देवदासी राष्ट्रीय पुरस्कार यहाँ क्या बनेंगे? राज्य में तीर्थ केंद्र में आयोजित नृत्य उत्सव में दिया जाता है, तो उड़ीसा। और आज का लास्ट देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में माइक्रो फाइनेंस वितरण तंत्र के कई दृष्टिकोणों में से एक नहीं है? तो सस्ता सब्सिडी वाला क्रेडिट। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद।